हेलो स्टूडेंट्स, मैं सचिन यादव आज आपके लिए एक नया टॉपिक लेकर आया हूँ, जिसका जो 12th क्लास का है, चैप्टर नंबर 5 है, जिसका नाम continuity एंड Differentiability है। इस चैप्टर में से हर बार 10 से 13 नंबर के क्वेश्चन आते हैं और बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है ये। जब तक आप मैथ पढ़ोगे पूरी लाइफ काम आता रहेगा। मेरे यूट्यूब चैनल का नाम है SACHIN MATH CLASSES। Please subscribe my channel, like my video and press the bell icon for notification for my new video. मेरा व्हाट्सएप नंबर इधर दिया हुआ है, कुछ प्रॉब्लम हो और इसकी लेक्चर का पीडीएफ चाहिए तो मेरे इस नंबर पे मैसेज कर सकते हो आप। आज लेक्चर पहला है मेरा इसके ऊपर, डिफरेंशिएशन के ऊपर। continuity के ऊपर बाद में बात करेंगे, पहले हम डिफरेंशिएशन के ऊपर बात करेंगे, Differentiability के ऊपर बात करेंगे। और डिफरेंशिएशन का हमारा मेरा पहला लेक्चर है। इस लेक्चर में मैं ओनली आज फॉर्मूले के ऊपर डिस्कशन करूंगा कि कौन कौन से फॉर्मूले हैं, उन फॉर्मूलों को आप अच्छी तरह याद कर लेना। डिफरेंशिएशन आपने इससे पहले 11th में थोड़ा सा बेसिक पढ़ा होगा कि डिफरेंशिएशन क्या होता है। तो बच्चों मैं पहला थोड़ा सा आपको फॉर्मूले के बारे में बता देता हूँ। कुछ फॉर्मूले हैं मेरे पास, चलो फॉर्मूले के ऊपर चलते हैं। बच्चों देखो, डिफरेंशिएशन करेंगे x की पावर n, x की पावर n का किसी भी पावर का कुछ भी पावर रहेगी तो पहले डिफरेंशिएशन पावर का करेंगे तो पावर क्या आएगी, आगे आएगी, और जो ऊपर जो पावर है उसमें से 1 माइनस हो जाएगा। इसी प्रकार साइन एक्स का डिफरेंशिएशन करेंगे तो हमारा कोस एक्स आएगा, कोस एक्स का डिफरेंशिएशन करेंगे तो साइन एक्स आएगा, माइनस साइन एक्स आएगा। और इसी प्रकार टेन एक्स का डिफरेंशिएशन करेंगे तो सीकेंट स्क्वायर एक्स आएगा, और सीकेंट एक्स का करेंगे तो हमारा आएगा secant x into tan x. इसी प्रकार कोट एक्स का करेंगे तो आएगा माइनस कोसिकेंट स्क्वायर एक्स। इसी प्रकार कोसिकेंट स्क्वायर एक्स का करेंगे तो minus cosecant x into cot x. बच्चों आपने देखा होगा जिस जिसके आगे सी आ रहा है उस उसके आगे ही माइनस का साइन आ रहा है। तो बच्चों ये याद रखना ट्रिक कि जिस इसके आगे सी आएगा उसी के आगे माइनस आएगा। इसी प्रकार ई की पावर एक्स का डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो ई की पावर एक्स आएगा बच्चों। तो बच्चों लॉग एक्स का डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो फॉर्मूला रहेगा वन बाई एक्स। डिफ्रेंशिएशन करेंगे हम ए की पावर एक्स का तो हमारा रहेगा ए की पावर एक्स लॉग ए। इसी प्रकार हम टिग्नो इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री फंक्शन का डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो क्या आएगा बच्चों, d by d x sine inverse x का डिफ्रेंशिएशन करेगा तो बच्चों आएगा one upon under root of one minus x square. इसी प्रकार कोस इनवर्स एक्स का करेंगे तो बच्चों आएगा सी से शुरू है तो माइनस का आएगा one upon under root one minus x square. इसी प्रकार टेन इनवर्स एक्स का करेंगे तो बच्चों one upon one plus x square. इसी प्रकार cot inverse x, cot c negative है तो आएगा one upon one plus x square. उसके बाद सीकेंट इनवर्स एक्स का करेंगे तो वन अपॉन एक्स का modulus under root of x square minus one. उसके बाद कोसिकेंट इनवर्स का करेंगे बच्चों तो हमारा आएगा सी नेग सी है तो माइनस का साइन आएगा one upon modulus of x under root x square minus one.
उसके बाद बच्चों दो मेथड होते हैं इसमें। जब दो टर्म मल्टीप्लाई में दे रखे हो तो उसको हम यू वी मेथड कहते हैं, यू वी मेथड से सोल्व करेंगे। तो जैसे यू मल्टीप्लाई वी मेथड, तो हम इसका डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो फॉर्मूला क्या होगा, सबसे पहले जो यू टर्म दे रखी है उसको एज इट इज़ लिखेंगे, हम डिफ्रेंशिएशन करेगा वी का ओनली, प्लस का साइन। फिर जो वी दे रखी है उसको एज इट इज़ लिखेंगे, हम करेंगे यू का डिफ्रेंशिएशन। इसी कारण बच्चों कोई दो टर्म का डिवाइड दे रखा हो, यू अपॉन वी टर्म, मतलब कुछ दे रखा हो डिवाइड में दे रखा हो, तो उसका डिफ्रेंशिएशन कैसे करेंगे, उसका करेंगे जो वी दे रखा है उसको एज इट इज़ लिखेंगे, डिफ्रेंशिएशन करेगा यू का, माइनस का साइन। उसके बाद यू को एज इट इज़ लिखेंगे, हम डिफ्रेंशिएशन करेंगे वी का, अपॉन जो वी रहेगा हमारा उसका कर देंगे स्क्वायर। उसी प्रकार बच्चों लास्ट फॉर्मूला हमारा, किसी भी कांस्टेंट टर्म, कांस्टेंट टर्म बच्चों क्या होगी, एक्स को छोड़ के, एक्स वाई को छोड़ के जितनी भी टर्म आएगी हमारी जिसके साथ मतलब टू हुआ, थ्री हुआ, फोर हुआ, फाइव हुआ, जितने भी काउंट जिनके साथ एक्स नहीं लगा होगा वो हमारी सारी कांस्टेंट टर्म में रहेगी, उनका डिफ्रेंशिएशन क्या होगा बच्चों, जीरो होगा। तो बच्चों ये डिफ्रेंशिएशन के बहुत ही इंपॉर्टेंट फॉर्मूले हैं, इनको जब भी आप डिफ्रेंशिएशन करने बैठो तो पहले इनकी ये पेज लेके बैठना। तो थैंक यू बच्चों, please like my video, subscribe my channel. Thank you बच्चों।